नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा ये खास कार्यक्रम politicswithprabhakar. पश्चिम बंगाल में अब एक ही खबर है, भवानीपुर उपचुनाव। हालांकि उपचुनाव मुर्शिदाबाद की दो और सीटों जंगीपुर और शमशेरगंज में भी हो रहा है। आज भी चर्चा करूंगा उसी की। अगर राजनीति में आपकी रत्ती भर भी दिलचस्पी है तो आप पीके यानी prashantkishor का नाम जरूर जानते होंगे, जरूर सुना होगा आपने। prashantkishor वैसे तो आ, देश के कई राज्यों में केंद्र में बीजेपी के अलावा वो काम कर चुके हैं, चुनाव प्रबंधन का काम संभालते हैं, उनकी टीम आई-पैक। लेकिन उन्होंने सबसे ज़्यादा सुर्खियां बटोरी इस साल अप्रैल मई में हुए पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में, जहां बीजेपी अपनी पूरी ताकत के साथ अब की बार दो सौ पार के नारे के साथ मैदान में उतरी थी। लेकिन आ, किशोर की पीके की रणनीति के कारण ममता को पहले से भी ज़्यादा सीटें मिली, भारी बहुमत से जीती हैं यहाँ। तो अब भवानीपुर में होने वाले उपचुनाव से पहले पीके का नाम एक बार फिर सुर्खियों में है। आखिर क्यों सुर्खियों में है पीके का नाम, आज चर्चा करूंगा इसी की। देखते रहिए वीडियो आखिर तक देखिए, जचे तो मित्रों और परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान भी दबा दें। आप जानते हैं भवानीपुर का उपचुनाव हाई प्रोफाइल हो गया है। mamata banerjee यहां से टीएमसी उम्मीदवार हैं, उनके खिलाफ बीजेपी ने प्रियंका टिबड़ेवाल को मैदान में उतारा है। लेकिन अब उम्मीदवार की बजाय एक वोटर यहां सुर्खियों में आ गया है। जी हां, आपका अनुमान सही है, उस वोटर का नाम है prashantkishor उर्फ पीके। पीके bhawanipur के मतदाता सूची में उनका नाम शामिल हो गया है। इसके बाद उनके नाम पर भी टीएमसी और बीजेपी में आरोप प्रत्यारोप शुरू हुए हैं। बीजेपी ने सवाल उठाया है कि बीजेपी नेताओं को, केंद्रीय नेताओं को बाहरी करने वाली mamata banerjee को क्या अब एक बाहरी व्यक्ति के वोट का सहारा है, वो यानी पीके बाहरी व्यक्ति हैं। तो आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। अब हाल ही में जो मतदाता सूची में संशोधन हुआ ताज़ा, उसमें पीके का नाम शामिल हुआ है। तो अब वो लोगों की उत्सुकता है, इस बात पर निगाहें हैं कि तीस सितंबर को जो उपचुनाव होने हैं, क्या पीके आ, उसमें ममता को वोट देने के लिए कतार में खड़े रहेंगे। ये चर्चाएं चल रही हैं, लेकिन तृणमूल कांग्रेस के किसी भी नेता ने इस पर अभी कुछ कहने से आ, मना कर दिया है। हालांकि उनको उम्मीद है ज़्यादातर नेताओं को कि पीके मतदान के दिन यहाँ मौजूद होंगे। और आ, हाल में दरअसल विधानसभा चुनाव जो हुए थे अप्रैल मई में, उसके पहले ही पीके का नाम शामिल हुआ था मतदाता सूची में, लेकिन तब ज़्यादातर लोगों को आ, इस बात की जानकारी नहीं थी और उनका नाम भवानीपुर विधानसभा इलाके के सत्रह नंबर वार्ड में है और सेंट हेलेन स्कूल में प्रशांत का मतदान केंद्र है। हालांकि विधानसभा चुनाव में व्यस्तता की वजह से वो वोट नहीं दे सके थे। अब बीजेपी के मीडिया इंचार्ज सप्तर्षि चौधरी ने ट्वीट के साथ ये वोटर लिस्ट की तस्वीर के साथ एक ट्वीट किया है और तृणमूल कांग्रेस पर कटाक्ष किया है। उन्होंने इस ट्वीट में तृणमूल के महासचिव और प्रवक्ता कुणाल घोष को भी टैग किया है और उसमें उन्होंने लिखा है, आखिर prashantkishor भी भवानीपुर के वोटर बन गए, तो क्या बंगाल की लड़की को बाहरी वोट चाहिए? कुणाल घोष, राज्य के लोग यह बात जानना चाहते हैं। लेकिन तृणमूल ने फिलहाल इस पे कोई टिप्पणी नहीं की है। और आपको याद होगा दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव में बीजेपी से करारे झटके लगने के बाद तृणमूल कांग्रेस ने prashantkishor की सेवाएं ली थी। उसके बाद उन्होंने तमाम योजनाएं शुरू करवाई, दीदी के बोलो या दुआरे सरकार जैसी कई योजनाएं शुरू की जिससे आम लोगों तक पहुंच गई सरकार और उसी का लाभ मिला। ममता की छवि में काफ़ी सुधार आया, पार्टी की छवि सुधरी और उसका फायदा विधानसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस को मिला। तो अब वही prashantkishor mamatabanerjee के वोटर हैं, विधानसभा चुनाव में व्यस्त हैं, लेकिन अब उनकी व्यस्तता वैसी नहीं है। तो इसमें उम्मीद की जा रही है कि तीस सितंबर को उनको भी मतदाताओं के साथ कतार में खड़े होकर देखा जा सकता है। तृणमूल के एक नेता बताते हैं कि यह बात तो हर पार्टी को मालूम है कि prashantkishor इस इलाके में वोटर हुए हैं, विधानसभा चुनाव में वोट नहीं दे सके थे, लेकिन इस बार उम्मीद है कि हमारे उम्मीदवार को वोट देंगे। बीजेपी समेत कई दलों ने कहा है कि दरअसल तृणमूल कांग्रेस वोटर बना के पीके के राज्यसभा में पहुंचने का रास्ता साफ कर रही है। तो कुणाल ने दरअसल अप्रैल में अप्रैल के पहले सप्ताह में आवेदन किया था। जानकार सूत्रों का कहना है कि यह कोई नई बात नहीं है। उन्होंने मार्च के आखिरी सप्ताह या अप्रैल के पहले सप्ताह में वोटर बनने का आवेदन किया था और भवानीपुर में सत्ताईस अप्रैल को चुनाव थे। वहाँ जो मतदाता सूची में संशोधन हुआ, नए नाम जुड़े, उसमें पीके का नाम भी शामिल हो गया था। और वहाँ मतदाता सूची में संशोधन का काम पंद्रह जनवरी से सात अप्रैल तक चला था। और किशोर आप जानते हैं बिहार के हैं, लेकिन mamatabanerjee के साथ काम कर रहे हैं दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के बाद ही। और मुख्यमंत्री mamatabanerjee के चुनाव एजेंट, मुख्य चुनाव एजेंट वैश्वानर चट्टोपाध्याय कहते हैं कि भवानीपुर में दो लाख से ज़्यादा वोटर हैं, इसलिए इसमें पीके का होना कोई अचरज की बात नहीं है। कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी भारतीय नागरिक के लिए वोटर बनने में कहीं कोई कानूनी बाधा नहीं है। और त्रिपुरा और मेघालय के पूर्व राज्य पूर्व राज्यपाल तथागत राय ने भी इस पर विजय prashantkishor को लेकर टीएमसी पे कटाक्ष किया है कि टीएमसी अब उनको राज्यसभा में भेजने का रास्ता बना रही है। और प्रियंका टिबड़ेवाल जो बीजेपी उम्मीदवार है, इनके चुनाव एजेंट हैं, उनका कहना है, चुनाव एजेंट सजल घोष का कहना है कि अब पीके बाहर ही नहीं रहे, वो घर के लड़के बन गए हैं, घर के आदमी बन गए हैं। ये आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। आपको बता दूं, भवानीपुर में तीस सितंबर को होने वाले उपचुनाव के लिए आज शाम पाँच बजे प्रचार खत्म हो जाएगा। उसके बाद शाम को मेरी रिपोर्ट देखना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।